Good morning students, आज हम लोग assignment 4 बढ़ेंगे, इसका chapter है simple equation हमको उसका assignment 4 बनाना है और assignment 4 हमारे concept पेस्ट रमर में है, तो assignment 4 हमारा पेस्ट रमर 35 है और उसका नाम क्या है, solving more equation, इसके हमको equation को solve करने के बारे में हम लोग को सीखना है आई, 1 का 1 question number, यानि 1 का 1 question number दिया है, 3 bracket में, 3 plus 2 और bracket 1 आपका 21 और यहाँ के question है, P equal to 1 तो चलिए, यहाँ पे एक चीज़ आपको समझना होगा, आप लोग को पहले ही समझाया जाता है कि अगर bracket के बाहर, plus minus का, अगर किसी चीज़ का symbol नहीं है, तो यहाँ पे जो digit है, यहाँ पे multiply का symbol है तो यह multiply जो 3 है, P के लिए भी है और यह 2 के लिए, यानि bracket के अंदर जितने digit रहेंगे, यहाँ में P plus 2, अगर आगे भी कुछ और digit रहता है, तो 3 क्या है, वो समझ के लिए है मांटिप्लाइब किज़ेका, तो 3 में P से इंटू किलेगा, तो 3 P, fit plus, fit, 3 इंटू, 2 तू 6 और 21 आप देखिए को, 3 P और इक्वर्ट्ट्ट्ट। के हम क्या करेंगे, इक्वर्ट्ट्ट। रहें देगे और 21 के हम लोग क्या करते हैं इकवार तू में आप लोग को पता है कि जो राइट साइड से लेफ्ट साइड में जाएगे तो डिजिट का सिम्बल चेंज हो जाएगा लेफ्ट साइड से राइट साइड में तो डिजिट का सिम्बल चेंज हो जाता है तो यहां पर देखिए, यहां में 6 है, उसको ले जाएंगे तो यह माइनस 6 हो जाएंगे, अब हम अरहासारी शर्ट कॉर्पिलेशन कर सकते हैं, पी का वैलू कितना आ गया, पी का वैलू 5 आ गया, इसी तरह हम लोग को कोशन बनाते हुए, आगे जब आएंगे, तो हमारा कोशन है, देखिए आप कि कोशन नमबर D, वन का D ही कोशन है, पर आगया करते हुए, तो देखिए, वन के D कोशन में लिखा में 3 बाइ 2, Y, प्लस 4, रिपर 1 बाइ 3, यहां पर हम लोग को एक चीज़ करना है, जो सेन गुरुक का है, हमको उसको एक साथ कर देना, जो अलग यानि यह क्या 3 Y मेरा अलग है और 4 क्या है यह 1 बाइ 3 के चैसा है, तो 3 by 2 Y को इकवर्टू को इदर साथ ही रह देजे, यानि हमकी दर हमें इस देंगे आपको लेफ्वर्ट साथ ही रह देंगे, यह 1 बाइ 3 और 4 को अकर इकवर्टू के राइवर्ट साथ लेज़ और यहां क्या हो गया, 3 by 2 y, यहां क्या हो गया, यहां क्या हो गया, fraction का हम लोग का subtraction हो गया, हम लोग यह आपको पढ़े fraction का subtract कैसे बढ़ाते हैं, तो LCM 3, 1, 1 3 जा 3, 4 3 जा 12, 3 y by 2 equal to 11 by 3, और क्या हैं इसको direct multiplication कर दीजे, जो हम लोग तीर्षा-दीर्षी multiplication करते हैं, तो से multiplication कीजेगा, तो 3y into 3 equal to 11 into 2, यहां क्या हो गया, यह क्या हो जाएगा, सारा चीज बटे में चला जाएगा, और answer हमारे यह हो जाएगा, तो देखेंगा, answer क्या लिख सकते हैं, 22 by 9, हम इसका answer लिख सकते हैं, अब portion number का हम आते हैं, 2, तो देखें, 2 का portion कहता है, 2 का B number portion, देखें, 2 का B number portion, same आपको यह वाला portion है, चीक है, आप देखेंगा, 3, 2x, minus 1, फिर minus x, और 2 लिख, अब क्या यह 3 इसके लिएगा है, और इसके लिएगा, जब चलीं, 3 कुझा 6x, और minus 3, फिर क्या है, ब्राकें को जब खतम होगा, तो इसके बाहर minus x है, तो minus 6 इसके तरफ लिखेंगा, फिर क्या की जएगा, जो एक जैसा है, उसको एक तरफ लिखती जए, जो अलग है, उसको हम अलग लिखेंगे, तो यह जब राइटर साट जाएगा, तो minus 3 का सिंबाद चेंज है जाएगा, फ्लस 3 में जाएगा, तो 6x में से x जाएगा, तो 5x, और यहां किता हो जाएगा, जो इसी तरह हम को साथे question में, किसी question में हम लोग क्या दिया है, फ्लस फ्रैक्श्ש न का station भी दिया है, बनाने के लिए, किसी question में इस तरह का multiplication भी दिया है, इसी तरह हम लोग को सारे question इजर्ए बनाने है, आप लिखेंगा, एग ह नबर question, 2 का h, 52 यहां पे देखें 5y को कॉमन कर लेजएगा क्योंकि 5y स्रिक अकेला है और यह 1 by 3 का हम इक्वर्टू के राइटेट साइट देजेंगे तो यह क्या हो जाएगा ग्रस 3 हो जाएगा अब 3 और यह 14 इसका एंसर किया हो जाएगा आप लोको इसका एंसर हो जाएगा 5y इंटु 3 एक्वर्टू 14 और यहां से y कॉमन लेंगे तो 14 by 5 इंटु 3 एंसर क्या हो जाएगा 14 by 15 यह हम लोग का एंसर हो जाएगा इसी के साथ बच्चो आप इसी तरह इस आसाइमेंट पोर में सारा कोशन बनाते आएगे तो आप तुरको सारा कोशन बढने लोगा तर तर के लिए आज के प्लास इतना ही तर तर के लिए थैंक यू ओके बाए